विदेश में जो काला धन है BJP वालों का है।
hemant Soren को टारगेट करना जितना आसान है उतना कठिन भी है। hemant Soren के पार्टी वाले कार्यकर्ता सभी ने अब babulal marandi को ही टारगेट करना शुरू कर दिया है। देखा कि आपने अभी थोड़ा सा वीडियो क्लिप चला हुआ था, उसको ट्वीट किया जा रहा था, BJP में शामिल हुए। ये जो वीडियो अभी देखे आप सभी को नहीं, और ये वीडियो था जब babulal marandi JVM में थे। JVM अपना पार्टी खुद बनाए थे, BJP से अलग होकर JVM बनाए थे। फिर इसके बाद क्या हुआ कि वो तुरंत चले गए BJP में। उसको डर सताने लगा क्योंकि इसमें रहेंगे तो इसका मुख्यमंत्री है, JMM का मुख्यमंत्री hemant Soren रहेगा, इसलिए इधर ना जाके हम जाते हैं BJP में वापस, अपना स्थिति को खराब देखते हुए, क्योंकि उनका आर्टी, उनका पार्टी के जितने विधायक हैं सब तो बिक जाते थे, जीतते थे, विधायक बनते थे और बिक जाते थे। अभी पूरा देखिएगा वीडियो, इसके बाद आप सभी को कुछ समझ में आ जाएगा कि कौन क्या ट्वीट कर रहा है। इसके बाद किधर आप सभी को आ, किसके पक्ष में होना है, महागठबंधन के पक्ष में होना है या BJP के साथ होना है, पता चल जाएगा आप सभी को। आप क्या सोचते हैं, हम क्या सोच रहे हैं, ये वीडियो में ही पता चलेगा। गलत तो गलत होता है, इसे किसी भी सूरत में सही नहीं ठहराना चाहिए, चाहे कोई भी हो, कोई भी गड़बड़ी करे, सबको सजा मिलना, सबको नहीं, जो गलती किया है उसे सजा तो मिलना जरूरी है। आप सभी को सबको पता है कि hemant Soren जेल चले गए हैं जमीन घोटाले के मामले में, जमीन में हेराफेरी किया, इसके कारण जेल चले गए हैं। तो देखिए BJP के नेताओं ने ट्वीट किया, क्या किया, इसके बाद होड़ मच गई JMM के कार्यकर्ताओं। आप लोग बताइएगा क्या सही हुआ क्या नहीं हुआ है, तो आप सभी को बताते हैं क्या क्या हुआ है। देखिए, देख सकते हैं आप स्क्रीन में BJP झारखंड ने ट्वीट किया है हेमंत का अंत। इसके बाद तो देखिए उन लोग को सुनाने वाले, क्या झारखंड में हेमंत सरकार ही भ्रष्ट है? उसके जितने भी BJP नेताओं का भ्रष्ट नेता है सबका ऊपर ट्वीट BJP नेताओं को याद दिलाना शुरू कर दिया गया है। देख सकते हैं आप, एकदम ट्वीट पे ट्वीट है, सबका नाम बताते जाते हैं। अभी देखिए आप सभी को अभी स्क्रीन में बताते हैं। सबसे पहले ट्विटर से, ट्विटर में ट्वीट किया है देव कुमार गौतम ने। क्या ट्वीट किया है? खनन घोटाला और यहाँ टॉफी टी शर्ट घोटाला, मनरेगा घोटाले की जांच के लिए ईडी क्या कार्रवाई कर रही है, रघुवर दास का रास्ता भूल गए क्या? तो ये कहीं ना कहीं दर्शाता है कि ईडी और सीबीआई, जहां तक हमें अपना अनुमान लगता है, पता सच सच क्या है नहीं है, और अधिकतर हंड्रेड परसेंट तो हमको हमको पूरा यही लगता है कि BJP विपक्ष पार्टियों को टारगेट कर रही है। बात सही है, अगर झारखंड में hemant Soren को टारगेट कर रही है तो रघुवर दास को भी टारगेट करना चाहिए, उसको तो राज्यपाल बना दिया गया है। और एक है, शेर सीना तान कर खड़ा था, कायरों की तरह पीछे से वार करवाया धोखेबाज राज्यपाल ने। राज्यपाल को यहाँ पर ले लिया, क्योंकि यह बोला जा रहा है कि राज्यपाल भी अब BJP का ही चमचा करना स्टार्ट कर दिया है। तो बहुत तरह के यहाँ पर दुकान है।
और babulal marandi के ऊपर कटाक्ष करते हुए एक तो लिखा है, JMM दुमका ने लिख दिया, खुद का थूका हुआ चाटने में अपना महारत हासिल कर लिया है। दुमका JMM ने ये babulal marandi को याद दिला दिया कि babulal marandi कभी क्या कहते थे, क्या चीज कुतुब मीनार से कूद कर जान देना पसंद, भाजपा में शामिल होना नहीं। babulal marandi ने ऐसा बोला है। देखिए, और एक इधर से भी है babulal marandi का फिर एक बयान जो पहले कभी छपा हुआ था, तो इसमें है सौरभ भट्ट JMM के जो कार्यकर्ता होंगे वो लिख रहे हैं, गांवों से भाजपा को खदेड़ेंगे नहीं तो वे गांव को गांवों को खदेड़ देंगे। मतलब कि याद दिला रहे हैं babulal marandi को। आज babulal marandi को सबसे ज्यादा क्या बोला जा रहा है कि चोरों का पार्टी, गुंडा का पार्टी, तो उसको याद दिलाया जा रहा है कि आपने भाजपा में घुस के आप, आप भी तो अपना थी को धो लिए। और यहाँ पर देखिए एक लिख रहा है क्या चीज, अमित राजन क्या लिखा है, अच्छा ढोंगी मनुवादी चंपई सोरेन शपथ कब लेंगे। यहाँ लिख रहा है अच्छा ढोंगी मनुवादी चंपई सोरेन शपथ कब लेंगे, किसका इंतजार कर रहे हो तुम, विधायक खरीदने का या खुद का शासन करने का। शर्म आता है, बिहार में तुरंत हो गया शपथ और झारखंड में हो ही नहीं रहा है। तो इसके बारे में ये अमित राजन लिख रहा है और बहुत से यहाँ पर है, तो आप लोग देख सकते हैं। तो ऐसा ऐसा बहुत सारा वीडियो है। एक है क्या चीज, आकाश कुमार यस ये ने ट्वीट किया है क्या चीज, hemant Soren पंडित जी का इस्तीफा सौंपने राज्यपाल भवन जाते हैं। क्या लिख रहा है ये, hemant Soren पंडित जी को इस्तीफा सौंपने राज, राजभवन राज्यपाल के पास जाते हैं, उन्हें खबर उन्हें खबर करते हैं। जैसे ही इस्तीफा सौंपते हैं वहां छुपकर ईडी छुपकर बैठी ईडी की टीम उन्हें गिरफ्तार कर लेती है। जब घर पर दिसुम गुरु शिबू सोरेन और हेमंत की बच्चे इंतजार कर रहे थे, जबकि घर पर शिबू सोरेन और उनके बच्चे इंतजार कर रहे थे और वहां ईडी उनको गिरफ्तार कर लेती है। तो देखिए कितना सुसंयोजित ढंग। और यहाँ पर आप सभी को देख सकते हैं कमल का फूल में BJP पार्टी का चुनाव चिन्ह है कमल फूल, उसमें सभी कोई घुस गए हैं। और ये जितने दिख रहे हैं बगल में सबका क्या क्या चीज है, फेमा खांडू 2000 करोड़ का घोटाला और जय पांडा पलाम एवं क्या क्या चीज का घोटाला है। और देख सकते हैं सुरेंद्र त्रिवेदी शारदा घोटाला, ये सब है दूसरे पार्टी आए से आए हुए सभी कोई नेता है। जैसे ही बोला जाता है कि BJP में जो आता है वो सर्फ एक्सेल की तरह एकदम एकदम शुद्ध हो जाता है। तो देखिए अगर hemant Soren भी इसी में अगर जाते तो ये भी शायद आज इसके यहाँ ईडी छापा नहीं पड़ता। तो देख सकते हैं आप सभी कोई। लेकिन हाँ, एक तो सच बात है, आदिवासियों में और गांवों में भी अब सब जाहिर हो गया है। अभी तक हम सुनते थे जो BJP का बहुत ज्यादा गुणगान तो नहीं, BJP को गुणगान करते थे, वो गांव गांव में भी अब चर्चा होना स्टार्ट हो गया है, विशेषकर मेरे गांव के अगल बगल में, कि BJP कुछ भी करवा सकती है, BJP से पंगा लेना इतना आसान नहीं है, BJP है कुछ भी करवा सकती है, इस टाइप में बात बनना स्टार्ट हो गया है। तो चलिए, आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट जरूर कीजिएगा। आप लोग क्या सोचते हैं, BJP या JMM? लेकिन इधर हम हमारे गांव घर में तो अब बात करना स्टार्ट कर दिया है कि BJP BJP में भी चोर लोग भरा हुआ है, ऐसा बात करना स्टार्ट कर दिया है। लेकिन BJP वाले अपना पार्टी के नेता को क्यों नहीं ईडी सीबीआई का छापा मरवाती है, सिर्फ विपक्ष को टारगेट कर रही है। तो चलिए, जय हिंद, जय झारखंड।